वीडियो को शुरू करते हैं। ट्री पोज योगा सीधे खड़े होकर दाएँ पैर का उठाकर बाएँ जंघा पर इस प्रकार रखें कि पैर का पंजा नीचे की ओर तथा एड़ी जंघा के मूल में लगी हुई हो। दोनों हाथों को नमस्कार की स्थिति में सामने रखिए। इस स्थिति में यथाशक्ति बने रहने के पश्चात इसी प्रकार दूसरे पैर से अभ्यास करें। इस योगासन में बेनिफिट्स भी बहुत हैं। अगर आप ऐसे योगा करना चाहो तो कर भी सकते हो और अपने शरीर में इस योगासन से सुधार भी काफ़ी ला सकते हो और इस योगासनों में बेनिफिट्स भी काफ़ी तरह के पाए जाते हैं, जैसे कि फर्स्ट, अपने पैरों को फैलाता है ट्री पोज। आपके पैरों में लिगामेंट्स और टेंडन्स को स्ट्रेच और मजबूत करने में मदद कर सकता है। संतुलन में सुधार करता है। ट्री पोज के लिए उचित वजन वितरण और मुद्रा की आवश्यकता होती है, जो आपकी कमर, जांघों, कूल्हों और श्रोणि को स्थिरता प्रदान करने में मदद कर सकता है। माउंटेन पोज योगा, ताड़ासन, पर्वत मुद्रा या समस्थिति व्यायाम के रूप में आधुनिक योग में एक खड़ा हुआ आसन है। मध्य युगीन हठ योग ग्रंथों में इसका वर्ण नहीं है। यह कई अन्य खड़े हुए आसनों का आधार है। इस योगासन में बेनिफिट्स भी बहुत हैं। अगर आप ऐसे योगा करना चाहो तो कर भी सकते हो और अपने शरीर में इस योगासन से सुधार भी काफ़ी ला सकते हो और इस योगासनों में बेनिफिट्स भी काफ़ी तरह के पाए जाते हैं, जैसे कि फर्स्ट, साइड का मतलब ज़्यादा बहुत ज़्यादा दर्द से छुटकारा। सेकंड, आपकी चुस्ती में सुधार। थर्ड, अपनी पीठ, कूल्हों और पैरों को मजबूत करें। Downward facing dog pose yoga. Downward dog pose या डाउनवर्ड फेसिंग डॉग पोज, जिसे अधोमुख श्वानासन भी कहा जाता है, एक उल्टा आसन है जिसे अक्सर पोज के बहने वाले क्रम के हिस्से के रूप में अभ्यास किया जाता है। विशेष रूप से सूर्य नमस्कार, सूर्य को नमस्कार आसन का उपयोग आमतौर पर आधुनिक योग में व्यायाम के रूप में किया जाता है। इस योगासन में बेनिफिट्स भी बहुत हैं। अगर आप ऐसे योगा करना चाहो तो कर भी सकते हो और अपने शरीर में इस योगासन से सुधार भी काफ़ी ला सकते हो। और इस योगासनों में बेनिफिट्स भी काफ़ी तरह के पाए जाते हैं, जैसे कि फर्स्ट, ऊपरी शरीर को मजबूत करता है, नीचे की ओर कुत्ते की स्थिर स्थिति, बाहों, ऊपरी पीठ और कंधों में मांसपेशियाँ को मजबूत करती है। सेकंड, रीढ़ को लंबा करता है। थर्ड, हाथों, कलाइयों और उंगलियों को मजबूत बनाता है। फोर्थ, पैरों के पिछले हिस्से में को खोलता है। फिफ्थ, परिसंचरण में सुधार करता है। सिक्स्थ, तनाव और बहुत ज़्यादा वाले तनाव को भी दूर करता है। Plank pose yoga. Plank pose फलाकासन जैसा कि नाम से पता चलता है, शरीर को इस तरह से पकड़कर रखा जाता है जो प्लैंक की तरह दिखता है, पतला और लंबा। इसे कुंभकासन या दंडासन भी कहते हैं। संस्कृत में कुंभक का अर्थ है सांस रोकना और आसन का अर्थ है मुद्रा। इस योगासन में बेनिफिट्स भी बहुत हैं। अगर आप ऐसे yoga करना चाहो तो कर भी सकते हो और अपने शरीर में इस योगासन से सुधार भी काफ़ी ला सकते हो। और इस योगासनों में बेनिफिट्स भी काफ़ी तरह के पाए जाते हैं, जैसे कि फर्स्ट, एक स्वस्थ आसन। सेकंड, शरीर संरेखण में सुधार करता है और बीमारी से बचने में मदद करता है। थर्ड, कोर स्ट्रेंथ बनाए। फोर्थ, लचीलेपन में सुधार करता है। फिफ्थ, समग्र मानसिक स्वास्थ्य में सुधार करता है। Warrior one pose yoga, Virabhadrasana या वॉरियर पोज आधुनिक योग में एक पौराणिक योद्धा वीरभद्र के कारनामों को याद करने वाले व्यायाम के रूप में संबंधित लंगिंग स्टैंडिंग आसनों का एक समूह है। इस योगासन में बेनिफिट्स भी बहुत हैं। अगर आप ऐसे yoga करना चाहो तो कर भी सकते हो और अपने शरीर में इस योगासन से सुधार भी काफ़ी ला सकते हो। और इस योगासनों में बेनिफिट्स भी काफ़ी तरह के पाए जाते हैं, जैसे कि फर्स्ट, आपके कंधों, बाहों, पैरों, टखनों मतलब एड़ियों और पीठ को मजबूत बनाता है। सेकंड, आपके कूल्हों, छाती और फेफड़ों को खोलता है। थर्ड, फोकस, संतुलन और स्थिरता में सुधार करता है। फोर्थ, अच्छे परिसंचरण और श्वसन को प्रोत्साहित करता है। फिफ्थ, आपके हाथ, पैर, कंधे और गर्दन पेट, कमर और टखनों मतलब एड़ियों को स्ट्रेच करता है। सिक्स्थ, पूरे शरीर को स्फूर्ति देता है। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हुई हो तो इसे लाइक Subscribe ज़रूर करें। आप सब ठीक रहें और yoga करते रहें। अगर आपको कोई भी सवाल पूछना हो तो कमेंट ज़रूर करें। नमस्कार।